हिंदुस्तान में रहने वाला हर व्यक्ति पहले हिंदू है। और सबसे बड़ी बात मैं बता दूं, कुछ लोगों को बुरा लगती है कि सनातन विचारधारा एक धर्म नहीं, विचारधारा है। पाकिस्तान में रहने वाले पाकिस्तानी होते हैं तो भारत में, हिंदुस्तान में रहने वाला हिंदुस्तानी होगा ही। और हिंदू शब्द भी अरबों के द्वारा दिया गया है, अरब मुसलमान थे। तो हिंदू राष्ट्र की मेरी परिकल्पना स्पष्ट है। यूनानी आए, शक आए, हूण आए, कुषाण आए, अरब आए, तुर्क आए, मंगोल आए, मुगल आए, पुर्तगाल आए, डच आए, इंग्लैंड आए, फ्रांस आए, किसी की औकात नहीं हुई कि हमारे कंपोजिट कल्चर के साथ खिलवाड़ कर दे। हिंदू राष्ट्र में रहने केवल हिंदू रहें, इसको मैं नहीं मानता। इस हिंदू राष्ट्र में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक साथ मिलकर रहें और इस हिंदू राष्ट्र के रक्षा हेतु कटिबद्ध रहें, उसको मैं मानता हूं और उस हिंदू राष्ट्र का मैं समर्थन करता हूं। क्योंकि आप देखिए, पाकिस्तान पाकिस्तान तो मुस्लिम राष्ट्र था, आज वहाँ खाने खाने बिना लोग बेचैन है। कोई इंसान भगवान नहीं हो सकता है। और जब मेरे अनन्य देव, इष्ट देव जब बजरंग बली हैं, तो मुझे मेरी सारी की सारी निष्ठा और आस्था बजरंग बली के प्रति है। मुझे इस तरह की अपेक्षा किसी नहीं कोई व्यक्ति हमको कुछ दे देगा। बजरंग बली के भक्त होने के नाते उनका मैं बहुत सम्मान करता हूं और बजरंग बली हमारे इष्ट देव हैं, इसलिए बाबा के यहाँ आना हमको अच्छा लगा। बाबा के हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना और मेरे being a student of history, मेरे हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना में थोड़ा सा डिफरेंस हमको नजर आया। पता नहीं बाबा समझा नहीं पाए या हम समझ नहीं पाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Bihar top. मैं हूं आदेशपुरी। बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री पाँच दिनों तक पटना में रहे और पूरे बिहार समेत पूरे देश का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किए रहे। लाखों लाख की भीड़ लगी रही और ऐसा हुआ कि बाबा को ही रिक्वेस्ट करना पड़ा कि आप घर से ही, टीवी से ही देखें हमारे प्रवचन को, हमारे यहाँ ना आए। अर्जी लगाने का एक बड़ा ही चलन है और लाखों लाख लोग अपना अर्जी देने के लिए बाबा के पास ललायित रहे। Rahman Sir है हमारे साथ। Rahman Sir, आपको बता दें कि जब बिहार में विरोध हो रहा था तो उन्होंने स्वागत किया था कि बाबा को पटना जरूर आना चाहिए, वो भी हनुमान भक्त हैं, मैं भी हनुमान भक्त हूँ। और इन्होंने कहा था कि मैं भी कोशिश करूँगा उनके पास जाके अपनी पर्ची निकलवाऊँ। और सबसे बड़ी बात, हिंदू राष्ट्र को लेकर उनकी क्या परिकल्पना है उसके बारे में सर जानना चाहते थे। सर, सबसे पहले भेंट हुआ आपका बागेश्वर धाम वाले बाबा से,
हाँ, बहुत हल्का सा।
क्या सर, क्या आप कैसा स्वागत आप किए थे, क्या अनुभूति हुआ उनसे मिलकर, उन पाँच दिन रहे पटना में उसको देखकर?
देखिए, मैं एक आदेश तो मैं स्पष्ट रूप से आपको बता दूं कि कोई इंसान भगवान नहीं हो सकता है। और जब मेरे अनन्य देव, इष्ट देव जब बजरंग बली हैं, तो मुझे मेरी सारी की सारी निष्ठा और आस्था बजरंग बली के प्रति है। मुझे इस तरह की अपेक्षा किसी नहीं कोई व्यक्ति हमको कुछ दे देगा, लेकिन बजरंग बली के प्रति निष्ठा है। और बाबा धीरेन्द्र शास्त्री निश्चित रूप से बजरंग बली के भक्त हैं, एहसास हुआ, अनुभूत हुआ हमको, बजरंग बली के भक्त हैं। तो बजरंग बली के भक्त होने के नाते उनका मैं बहुत सम्मान करता हूं और बजरंग बली हमारे इष्ट देव हैं, इसलिए बाबा के यहाँ आना हमको अच्छा लगा।
सर, हिंदू राष्ट्र के बारे में आपने बोला था कि अगर वो देश के डाइवर्सिटी जो कंपोजिट कल्चर है उसके खिलाफ अगर उनका हिंदू राष्ट्र होगा तो मैं उसका विरोध करूंगा, वरना उनके हिंदू राष्ट्र का मैं सपोर्ट करूंगा। कैसा हिंदू राष्ट्र आपने देखा जो उनके चार पाँच दिन जो भाषण चले उसके दौरान किए गए व्याख्यान के दौरान?
बाबा के हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना और मेरे being a student of history, मेरे हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना में थोड़ा सा डिफरेंस हमको नजर आया। पता नहीं बाबा समझा नहीं पाए या हम समझ नहीं पाए कि सबसे बड़ी बात यह थी कि भारत तो हिंदू राष्ट्र है ही, पाकिस्तान में रहने वाले पाकिस्तानी होते हैं तो भारत में, हिंदुस्तान में रहने वाला हिंदुस्तानी होगा ही। और हिंदू शब्द भी अरबों के द्वारा दिया गया है, अरब मुसलमान थे। तो हिंदू राष्ट्र की मेरी परिकल्पना स्पष्ट है कि मैं इसको भौगोलिक आधार पर देखता हूं और इस हिंदू राष्ट्र में रहने केवल हिंदू रहें इसको मैं नहीं मानता। इस हिंदू राष्ट्र में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक साथ मिलकर रहें और इस हिंदू राष्ट्र की रक्षा हेतु कटिबद्ध रहें, उसको मैं मानता हूं और उस हिंदू राष्ट्र का मैं समर्थन करता हूं। क्योंकि आप देखिए पाकिस्तान पाकिस्तान तो मुस्लिम राष्ट्र था, आज वहां खाने खाने बिना लोग बेचैन है। भारत एक कंपोजिट कल्चर का देश है। और एक बात बता दें, यूनानी आए, शक आए, हूण आए, कुषाण आए, अरब आए, तुर्क आए, मंगोल आए, मुगल आए, पुर्तगाल आए, डच आए, इंग्लैंड आए, फ्रांस आए, किसी की औकात नहीं हुई कि हमारे कंपोजिट कल्चर के साथ खिलवाड़ कर दे। हमने समाहित किया है। तो हमारा हिंदू राष्ट्र वो हिंदू राष्ट्र है जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बैकवर्ड, फॉरवर्ड, एस सी, S T सब एक साथ मिलकर राष्ट्र रक्षा हेतु कटिबद्ध होता है। That is Hindu राष्ट्र। क्योंकि यह हिंदू राष्ट्र की परिभाषा के बिल्कुल सन्निकट से परिभाषित करता है, क्योंकि हिंदुस्तान में रहने वाला हर व्यक्ति पहले हिंदू है। और सबसे बड़ी बात मैं बता दूं, कुछ लोगों को बुरा लगती है कि सनातन विचारधारा एक धर्म नहीं विचारधारा है। लोग सनातन धर्म कहते हैं कि कुछ जान नहीं रहे हैं, और सनातन विचारधारा वैश्विक स्तर पर, पूरे ब्रह्मांड स्तर पर प्राचीनतम विचारधारा है। और जितने भी सेक्ट निकले हैं, चाहे बुद्धिज्म हो, जैनिज्म हो, आजीवक हो, अजीत केशकंबली हो, चरवाक हो, जयश्री हो, या इस्लाम हो, यहूदी हो, ईसाई हो, आपको सिख हो, जितने भी निकले हैं, they all are the part, they all are the branch of the Sanatan. इसलिए सनातन को अपनाना एक बहुत बड़ी पद्धति होगी हमारे लिए, भारत के विकास के लिए, भारत को विश्व गुरु बनाने के लिए, क्योंकि सनातन एक ऐसी जीवन पद्धति है जो हमें समानता, स्वतंत्रता और समरसता की पाठ पढ़ाती है। इसलिए मैं सनातन को सैल्यूट करता हूं।
सनातनी लगे या हिंदुत्ववादी लगे हैं आपको सर?
कौन बाबा सनातनी लगे या हिंदू? तो बहुत टफ क्वेश्चन आपने पूछ दिया। ए, सनातनी के ओर में ए, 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 ये हिंदूवादी लगे, लेकिन सनातनी का मतलब बिल्कुल दूसरा होता है। सनातनी का मतलब जैसे बहुत बहुत ऋषि मुनि हमारे यहाँ गुजरे हैं। अब सनातन की परंपरा रही है कि जब जब संकट आती है उसमें, लेकिन बाबा प्योर सनातनी कहा जाए तो किस आधार पर लोग मानता है, किस आधार पर लोग देखता है, तो हमको तो नहीं लगा। सनातन का मतलब होता है समरसता, समानता, भ्रातृत्व, यानी सब एक साथ रहे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, तो अच्छी बात रहेगी। हालांकि बाबा किसी बात में उस तरह की बात नहीं थी, कुछ कुछ बातें पता नहीं कि क्यों वो बोल रहे थे कि लोग टीका लगा ले, ध्वज लगा ले, पाँच करोड़ हिंदू ही अगर टीका लगा के निकल जाए तो हम हिंदू राष्ट्र की ओर चले जाएंगे। तो हिंदू,
सर एक और बोला गया सर, भारत में रहना है तो सीताराम कहना पड़ेगा।
देखिए, भारत में रहना होगा तो सीताराम कहना पड़ेगा, ये गलत है। सीताराम कहना चाहिए, सीताराम सीता जय श्री राम के जगह पर जय सीताराम जय सियाराम कहा जाए तो अच्छी चीज़ है, मैं इसका समर्थन करता हूँ। लेकिन कंपलसरी अब किसी पर ठोकिएगा कि भारत में रहना होगा तो सीताराम कहना होगा, तो जो कहना चाहता है वो भी नहीं कहेगा। लेकिन मैं तो दिन भर बोल बोल दूंगा, खड़ा होकर बोल दूंगा जय सीताराम जय सीताराम जय सीताराम जय सीताराम, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। भारत अब अरे यार, भारत हिंदू मुस्लिम सिख, क्या सोच रहे हो कि भारत में जो मुसलमान आता है वो इंग्लैंड से आया है, अरब से आया है? वो सब यहीं का मुकेशवा है जो कन्वर्ट होकर सुलमनवा रहमनवा हो गया है। इसलिए सीताराम के कैरेक्टर पर उंगली उठ ही नहीं सकती है। सीताराम अगर लोग बोलता है तो बहुत बड़ी बात है। हजरत मोहम्मद का नाम लीजिए, सीताराम का नाम लीजिए, महात्मा बुद्ध का नाम लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन रहना होगा दहना होगा, ये बात माने कोई
सर लाखों लाख, दस लाख लोग के आसपास एक दिन में जुटते थे। क्या कहेंगे सर, बिहार में आस्था है या अंधविश्वास है सर?
ना आस्था ना अंधविश्वास। बिहार के लोग परेशान हैं और अपने परेशानी को दूर करने के लिए येन केन प्रकार एन पीत वात कफ संपूर्ण विधि लगा के अपने परेशानी को दूर करने का प्रयास करते हैं। आस्था बिहार में आस्था है ही, लेकिन अभी जितनी जो आप भीड़ देख रहे थे वो सारा भीड़ के मूल में कारण था बिहार के लोगों की परेशानी। बिहार के लोग परेशान हैं, चाहते हैं कहीं ना कहीं से उसका कल्याण हो जाए। मैं भी बाबा से मिलने के लिए क्यों बेचैन था, मैं भी परेशान हूँ कि मेरा गुरुकुल खुल जाए। कोई भी आदमी, बिहार के लोग परेशान हैं इसलिए इतनी भीड़ थी।
तो Rahman sir थे और आपने सुना कि baba bageshwar को लेकर इन्होंने स्वागत किया था। आ, हनुमान जी के भक्त हैं Rahman sir और वो भी भक्त हैं, इसलिए एक जुड़ाव इनका हो गया था। और जो भी पाँच दिन रहे हैं उनके जो बयान है उसको लेकर सर ने अपनी आ, जो है प्रतिक्रिया रखी है। तो आप कितने सहमत हैं और आपकी क्या प्रतिक्रिया है, जरूर कमेंट बॉक्स में करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।